हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एनसीईआरटी के practice set को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के geography के प्रश्नों को देखेंगे। क्लास सिक्स के geography की बुक का नाम है पृथ्वी हमारा आवास। इसमें टोटल आपका आठ चैप्टर है। तो इस वीडियो में हम इसके चार चैप्टर के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और इसके आगे के प्रश्नों को जो है हम अगली वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, ये सब्जेक्ट के अलावा GK GS के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि GK GS में geography के प्रश्न बनते हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। क्लास सिक्स पहला चैप्टर है सौर मंडल में पृथ्वी। तो इससे पहला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से खगोलीय पिंड हैं? निम्नलिखित में से कौन से खगोलीय पिंड हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, उल्का पिंड, ये सब क्या है? खगोलीय पिंड है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, उल्का पिंड तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलीय पिंड कहलाती हैं। सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, उल्का पिंड तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं वो क्या होती हैं? खगोलीय पिंड। अगला प्रश्न है, किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं? किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिनके पास अपनी उष्मा तथा प्रकाश होता है उसे क्या कहते हैं? तारा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले तथा गर्म होते हैं। ये गैसों से बने होते हैं। इनके पास अपनी उष्मा तथा प्रकाश होता है जिसको वे बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। सूर्य भी एक तारा है। अब की बार बीपीएससी पीआरटी में पूछा गया था प्रश्न कि सूर्य एक है। ऑप्शन में दिया था लाल तारा, पीला तारा, श्वेत तारा। देखिए, सूर्य वैसे होता श्वेत है यानी सफेद होता है, लेकिन पृथ्वी के वायुमंडल के कारण ये हमें पीला दिखाई देता है, इसलिए बीपीएससी ने इसका आंसर जो है पीला माना है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। सूर्य जो है क्या है? पीला तारा है। ठीक है, ये प्रश्न बन चुका है। अगला प्रश्न है, तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विविध आकृतियां क्या कहलाती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नक्षत्र मंडल। रात्र में आसमान की ओर देखते समय तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई आकृतियां दिखाई देती हैं, इन्हें नक्षत्र मंडल कहते हैं। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष से संबंधित अरसा मेजर या बिग बियर का संबंध किससे है? अरसा मेजर या बिग बियर का संबंध किससे है? तो ये क्या है? नक्षत्र मंडल है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अरसा मेजर या बिग बियर एक प्रकार का नक्षत्र मंडल है। स्मॉल बियर जिसे सप्तऋषि कहा जाता है, सप्तऋषि बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है। यह एक बड़े नक्षत्र मंडल अरसा मेजर के भाग हैं। किसका भाग है? अरसा मेजर का। अगला प्रश्न है, किन खगोलीय पिंडों को ग्रह कहा जाता है? किन खगोलीय पिंडों को ग्रह कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जिनके पास अपनी उष्मा एवं प्रकाश नहीं होता एवं जो तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं उसे क्या कहा जाता है? ग्रह कहा जाता है। अभी हमने पढ़ा था कि जिनके पास अपनी उष्मा तथा प्रकाश होता है उसे क्या कहते हैं? उसे तारा कहते हैं। और जिनके पास अपनी उष्मा एवं प्रकाश नहीं होता एवं जो तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं वो क्या होते हैं? ग्रह हैं। जैसे पृथ्वी क्या है? पृथ्वी एक ग्रह है। अब पृथ्वी अपना उष्मा एवं प्रकाश जो है कहाँ से प्राप्त करती है? तो ये आपका सूर्य से प्राप्त करती है। और सूर्य भी क्या है? एक सूर्य एक तारा है। ठीक है, ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। देखिए, ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं, ग्रीक भाषा के प्लेनेटाई से बना है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक, अर्थात चारों ओर घूमने वाले। सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं, आप, आप सभी को पता होगा। पृथ्वी भी है सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है पृथ्वी एक ग्रह है तथा यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं उष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। अभी हमने पढ़ा पृथ्वी एक ग्रह है, यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं उष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। दूसरा आपका, पृथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से चौथा ग्रह तथा आकार में तीसरा बड़ा ग्रह है। गलत है, पृथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से तीसरा ग्रह है तथा आकार में पांचवा बड़ा ग्रह है। सूर्य से दूरी के क्रम में तीसरे स्थान पे और आकार में पांचवें स्थान पे, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। इसलिए आपका ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, दूसरा आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम चुनिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। देखिए, सूर्य से बढ़ती दूरी के हिसाब से ग्रहों का सही क्रम क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस यानी अरुण, उसके बाद लास्ट में नेपच्यून जिसे वरुण कहा जाता है। क्रम जरूर ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न बनता है। ठीक है, सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह है। और बुध जो है ये आपका सबसे छोटा ग्रह है। और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति जो है सबसे बड़ा ग्रह है। और सबसे गर्म पूछा जाता है, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र जो है सबसे गर्म है। ठीक है, अगला, नीचे दिए गए ग्रहों में से कौन से आंतरिक ग्रह हैं? आंतरिक ग्रह पूछा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक दो तीन, यानी बुध, शुक्र, मंगल, ये क्या है? आंतरिक ग्रह है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
वे ग्रह जो सूर्य के नजदीक एवं चट्टानों से बने हैं आंतरिक ग्रह कहलाते हैं। इसमें कौन कौन आता है? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। ये चारों क्या है आपके आंतरिक ग्रह हैं। और ये किससे बने हैं? तो ये आपका चट्टान से बने होते हैं। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए ग्रहों में से कौन से बाह्य ग्रह हैं? अभी हमने आंतरिक ग्रह के बारे बारे में पढ़ा था, अब हम बाह्य ग्रह पूछा है इसमें, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी बृहस्पति, नेपच्यून, शनि, यूरेनस, ये क्या है आपका बाह्य ग्रह है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाह्य ग्रह सूर्य से बहुत दूर हैं तथा बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थों से बने हैं। बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, ये क्या है आपका बाह्य ग्रह है। और ये किससे बने हैं? तो गैस और तरल से, इसलिए इसे गैसीय ग्रह भी कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका सभी क्या है? बाह्य ग्रह है। दोनों ध्यान रखिएगा, आंतरिक और बाह्य, नाम पूछा जाता है। नेक्स्ट आपका नीचे दिए गए कथन एवं कारण पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है बुध का कथन ए है, बुध का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण काल सौर मंडल के सभी ग्रहों में सबसे कम है, करेक्ट है। बुध का सूर्य के चारों ओर परिक्रमण काल सौर मंडल के सभी ग्रहों में सबसे कम है, ये आपका सही है। कारण आर है, बुध सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह है, ये भी आपका सही है, कारण भी सही है, कथन भी सही है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बुध सौर मंडल में सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह है, इसी कारण इसका सूर्य के चारों ओर परिक्रमण काल सबसे कम यानी अट्ठासी दिन का है। अगला प्रश्न है, सौर मंडल में किन दो ग्रहों के बीच क्षुद्र ग्रह पट्टी पाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्षुद्र ग्रह पट्टी जो है किन ग्रहों के बीच में पाई जाती है? तो मंगल और बृहस्पति के बीच में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तारों, ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं, जो वर्षों पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हुए हो गए थे। और ये क्षुद्र ग्रह जो है किसके भाग है? तो ये आपका ग्रह के ही भाग है। नेक्स्ट, हमारे सौरमंडल में सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह अवस्थित है? अभी हमने क्रम पढ़ा था, उसमें पूछा है सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा है, तो आपका नेपच्यून यानी वरुण जो है सबसे दूर है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे नजदीक कौन सा है? तो बुध है, सबसे नजदीक बुध है, उसके बाद शुक्र आता है, उसके बाद तीसरे नंबर पर आपका पृथ्वी, फिर मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून का नंबर आता है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। प्लूटो की बात करें अगर हम, प्लूटो भी पहले क्या था, ग्रहों की श्रेणी में आता था, लेकिन अभी क्या है, ये बौना ग्रह है, ठीक है, बौना ग्रह है ये।
अगला है, नीचे दिए गए कथन एवं कारण पर विचार कीजिए। कथन ए है आपका, पृथ्वी के आकार को भू आभ भी कहा जाता है। पृथ्वी के आकार को भू आभ कहा जाता है। पृथ्वी की आकृति कैसे पूछा जाता है? तो भू आभ आकृति की है। कारण है पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, ये आपका सही है, यानी दोनों सही है। कथन ए और आर दोनों सही है और व्याख्या भी आपका सही करता है। पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, यही कारण है कि इसके आकार को भू आभ भू आभ कहा जाता है। भू आभ का अर्थ पृथ्वी के समान आकार। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां परिस्थितियां संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं। पृथ्वी ना तो अधिक गर्म है और ना ही अधिक ठंडी है। यहाँ जल एवं वायु की उपस्थिति है जो जीवन के लिए आवश्यक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन यहाँ पे पूछा है, ध्यान रखिएगा। पहला कह रहा है, अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी हरे रंग की दिखाई देती है, तो ये आपका गलत है, नीले रंग की दिखाई देती है। पृथ्वी का हरा रंग हमें यहाँ के वनों के कारण दिखाई देता है, ये भी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी जो है नीले रंग की दिखाई पड़ती है, क्योंकि पृथ्वी की दो तिहाई सतह जल से ढकी हुई है, इसलिए जो है यह इसे नीला ग्रह कहा जाता है, इसलिए यह नीला दिखाई देता है और इसे नीला ग्रह कहा जाता है। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का निर्माण किससे मिलकर होता है? सौर मंडल का निर्माण किससे मिलकर? तो ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, ग्रह, उपग्रह, सूर्य, उल्कापिंड, ये जो आप क्या है सौर मंडल का निर्माण करते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह एवं उल्कापिंड मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया कौन होता है? सूर्य होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन पूछ रहा है यहाँ पे। सूर्य का खिंचाव बल सौर मंडल को बांधे रखता है। दूसरा है, सौर मंडल, सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का मुख्य स्रोत है। आपका दोनों करेक्ट है। सूर्य का खिंचाव बल सौर मंडल को बांधे रखता है और सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का मुख्य स्रोत होता है। दोनों आपका सही है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। यह बहुत बड़ा है एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। इसका खिंचाव बल इससे सौरमंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का मुख्य स्रोत है। हम सूर्य की अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं करते क्योंकि यह पृथ्वी के सबसे नजदीक का तारा होने के बावजूद लगभग हमसे लग, हमसे लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। इसी कारण सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगभग आठ मिनट का समय लगता है। यह भी प्रश्न पूछा जा चुका है, तो उसको ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, सौर मंडल के ग्रह जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं उनके रास्ते किस आकार में फैले हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दीर्घ वृत्ताकार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्घ वृत्ताकार रूप में फैले हुए हैं, ये कक्षा कहलाते हैं। ठीक है, किस में है आकार, क्या है? दीर्घ वृत्ताकार। अगला प्रश्न है, किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहते हैं? किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहते हैं? तो ऑप्शन बी शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह आकार घनत्व एवं व्यास में पृथ्वी के लगभग बराबर है, इसलिए इसे जो है जुड़वा ग्रह कहा जाता है पृथ्वी का। इसे जो है सबसे चमकीला ग्रह भी कहा जाता है। ये क्या है आपका सबसे चमकीला ग्रह है और सबसे गर्म ग्रह है, और इसे भोर का तारा, भोर का तारा भी कहते हैं और शाम का भी तारा इसे कहा जाता है। अभी हम आगे बढ़ेंगे इसके बारे में। पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? सबसे निकटतम, यहाँ देखिए पृथ्वी का पूछ रहा है, सूर्य का नहीं, पृथ्वी का। तो पृथ्वी का सबसे निकटतम आपका क्या है? शुक्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो सबसे बड़ा आपका बृहस्पति और सबसे छोटा क्या है? बुध है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। आप लोग लाइक करते हैं तो इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आप लोगों के लिए वीडियो को ला पाते हैं। दोस्तों इसके अलावा जो है आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इसी तरह हम सारे सब्जेक्ट के प्रश्नों को करेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। कौन से वे ग्रह, कौन से वे दो ग्रह हैं जिनका सौरमंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में परिक्रमण विपरीत दिशा में है? करा कौन से दो ग्रह हैं जिनका सौरमंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में परिक्रमण विपरीत दिशा में है? तो ये आपका ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, शुक्र और यूरेनस यानी अरुण का। ये पूछा जाता है प्रश्न, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए शुक्र और यूरेनस की परिक्रमण की दिशा अन्य ग्रहों से विपरीत होती है। शुक्र और यूरेनस घड़ी की सुई की दिशा में क्लॉकवाइज घूमते हैं, जबकि अन्य ग्रह घड़ी की सुई के विपरीत दिशा एंटी क्लॉकवाइज में घूमते हैं। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, ये पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला आपका बृहस्पति, शनि तथा यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं, ये आपका क्या है? सही है। बृहस्पति, शनि तथा यूरेनस के चारों ओर क्या है? छल्ले हैं। ये छल्ले विभिन्न पदार्थों के असंख्य छोटे छोटे पिंडों से बनी पट्टियां हैं, ये भी आपका करेक्ट है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोनों आपके सही हैं।
अगला है, हमारे सौर मंडल में किन ग्रहों के पास एक भी चंद्रमा नहीं है? यानी चंद्रमा का मतलब एक भी उपग्रह नहीं है। किसके पास? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और तीन, यानी बुध और शुक्र के पास जो है एक भी उपग्रह नहीं है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए ग्रहों में सबसे अधिक चंद्रमा किसके पास है? सबसे देखिए अधिक जो है किसके पास है? तो ऑप्शन बी। देखिए इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन बी होगा बृहस्पति में, क्योंकि बुक में यही दिया है, लेकिन अगर वर्तमान स्थिति देखेंगे तो शनि के पास सबसे ज्यादा उपग्रह है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य पूछा है इसमें। पहला, उपग्रह अपने ग्रहों की परिक्रमा करते हैं, साथ ही साथ ही साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, ये आपका करेक्ट है। उपग्रह जो होते हैं ये ग्रहों की परिक्रमा करते हैं, साथ ही साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, ये आपका सही है। दूसरा आपका पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास से आधा है, ये आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, केवल पहला आपका करेक्ट है। उपग्रह को अंग्रेजी में सैटेलाइट कहते हैं, जिसका अर्थ होता है साथी या सहचर। ये उपग्रह अपने ग्रहों की परिक्रमा करने के साथ साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, अतः कथन आपका पहला सही है। हमारी पृथ्वी के पास केवल एक उपग्रह है, कौन सा? चंद्रमा। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल एक चौथाई है। यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नजदीक है, इसलिए आपका दूसरा क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री कौन है? खगोल शास्त्री कौन? तो option C Aryabhata, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। खगोलीय पिंडों एवं उनकी गति के संबंध में अध्ययन करने वाले को खगोल शास्त्री कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। नेक्स्ट, नीचे दिए गए कथन एवं कारण पर विचार कीजिए। कथन ए है आपका, पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है, ये तो सही है। कारण है आपका, चंद्रमा के द्वारा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में लगने वाला समय अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगने वाले समय से अधिक है, ये आपका गलत हो जाएगा। कारण गलत है, आपका कथन सही है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। देखते हैं यहाँ पे, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पूरा करता है। लगभग इतने ही समय में, में यह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा कर लेता है। अतः चंद्रमा के द्वारा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में लगने वाला समय अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगने वाले समय के क्या होता है, बराबर होता है। ऑप्शन में अधिक दिया था लेकिन बराबर होता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जो जिन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। स्रोत क्या है आपका? नासा की आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार, जबकि एनसीईआरटी में क्या दिया है आपका? 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर दिया है। तो हम नासा को ज्यादा मानेंगे क्योंकि इन, ये नासा से ही गए थे, तो 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर। अगला, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला प्रश्न, पहला दिया है आपका, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं। दूसरा आपका, खुले आकाश में फैली एक छोर से दूसरी छोर तक चौड़ी सफेद पट्टी जो कि लाखों तारों का समूह है, आकाश गंगा कहलाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोनों आपके क्या है? करेक्ट है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों सही हैं। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े उल्का पिंड कहते हैं। खुले आकाश के एक छोर से दूसरे छोर तक फैली चौड़ी सफेद पट्टी जो कि एक चमकदार रास्ते की तरह दिखाई देती है, यह लाखों तारों का समूह है। यह पट्टी आकाशगंगा है। हमारा सौर मंडल आकाशगंगा का ही एक भाग है। प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी। इस प्रकार इसका नाम आकाशगंगा पड़ा। लाखों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। दोस्तों चैप्टर वन समाप्त हो गया। अब हम चैप्टर टू पहुंचे हैं जिसका नाम है ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर। इसके पहले प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, विषुवत वृत्त के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। विषुवत वृत्त की यानी भूमध्य रेखा की बात कर रहा है। विषुवत वृत्त कितना होता है? जीरो डिग्री होता है। पहला कह रहा है विषुवत वृत्त जीरो अक्षांश को प्रदर्शित करता है, सही बात है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जाने, जाने पर अक्षांशों का आकार घटता है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों को जाने पर क्या होता है? अक्षांशों का आकार घटता है, यह भी सही है। अगला कह रहा है विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण की ओर कोणीय दूरी की माप को देशांतर कहते हैं। करा विषुवत वृत्त से उत्तर और दक्षिण जो है कोणीय दूरी को क्या कहते हैं? देशांतर नहीं, देशांतर नहीं कहते हैं, इसे क्या कहा जाता है? अक्षांश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अक्षांश कहा जाता है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। एक और दो सही है, बाकी तीसरा गलत है। इसके बाद देखते हैं केवल, केवल कथन एक और दो सही है। विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण की कोणीय दूरी की माप अक्षांश कहते हैं। इसे विषुवत वृत्त से दोनों ध्रुवों की ओर अंशों में मापा जाता है। देखिए क्या होता है अक्षांश, ये आपका हो गया जीरो डिग्री, जिसे आप किसे क्या कहते हैं? विषुवत रेखा कहते हैं। देखिए विषुवत रेखा को आधार मानकर मापी गई कोणीय दूरी, मापी गई कोणीय दूरी को क्या कहते हैं? अक्षांश कहते हैं। और देखिए इस साइड भी और इधर भी ये आपका कोणीय दूरी जो है ये सब क्या अक्षांश कहलाते हैं, ये सारे अक्षांश। अब जो है अक्षांश रेखा क्या होता है, इन अक्षांश, इन अक्षांशों को मिलाने वाली जो रेखाएं होती हैं उसे क्या कहते हैं आपका अक्षांश रेखा कहते हैं। इसी इधर भी आपका जो मिलाएंगे ये सबका अक्षांश रेखा, अक्षांश रेखा कहते हैं। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट। और जो ऐसे से होता है उसे क्या होता है? देशांतर रेखा होता है।
विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थिति सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश वृत्त कहा जाता है। विषुवत वृत्त एक काल्पनिक वृत्त है जो पृथ्वी के दो बराबर भागों में, पृथ्वी को क्या कहता है, दो बराबर भागों में बांटता है आपका, ये आपका विषुवत जो वृत्त होता है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों की से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांशों का आकार घटता है। इसके ऊपर जाने पर क्या होता है और इधर जाने पर क्या होता है, अक्षांशों का आकार क्या होता है, घटता है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए सूची वन और सूची टू को मिलान करना है। रेखाएं दी है और पूछ रहा अक्षांश। कर्क रेखा सभी को पता है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को, और उत्तर ध्रुव वृत्त ये कितना होता है, तो आपका होता है साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर, और दक्षिण ध्रुव क्या होता है आपका होता है साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण। देखिए ये मान लीजिए आपका पृथ्वी है, ये आपका जीरो डिग्री, और उसके बाद इधर जो रेखा है उत्तरी अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में, तो ये आपका जो ये रेखा है साढ़े तेईस डिग्री, ये आपका कर्क रेखा, और इसके नीचे आपका जो साढ़े तेईस डिग्री आपका दक्षिणी गोलार्ध में है, ये आपका क्या होता है मकर रेखा, और इसके ऊपर आपका उत्तर ध्रुव वृत्त होता है, और उसके बाद आपका साढ़े जो नीचे होता है साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण, ये आपका दक्षिण ध्रुव ध्रुव वृत्त होता है। ठीक है, इस हिसाब मिला लीजिएगा। विषुवत वृत्त देखिए, जो विषुवत वृत्त के छाछठ डिग्री साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर में जो उत्तर ध्रुव होता है उसे क्या कहता है, आर्कटिक वृत्त कहा जाता है, और दो दक्षिण में हो जाता है उसे अंटार्कटिक वृत्त कहा जाता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? करा कौन सा सुमेलित नहीं है। पहला कहा कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच एक क्षेत्र शीत क्या जो का क्षेत्र होता है शीत कटिबंधी होता है, गलत है। कर्क रेखा एवं विषुवत रेखा के बीच क्षेत्र का आपका शीतोष्ण कटिबंध, ये भी गलत है। दक्षिण ध्रुव वृत्त एवं दक्षिण ध्रुव के बीच का क्षेत्र उष्ण कटिबंधीय, देखिए ये भी गलत है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उपयुक्त सभी इसमें क्या है आपका गलत है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में समझते हैं, यही हम समझ लेते हैं। ये आपका है आपका पृथ्वी, ये आपका हो गया जीरो डिग्री, और ये आपका साढ़े तेईस डिग्री आपका ये कर्क रेखा, और ये आपका हो गया मकर रेखा। कर्क रेखा थोड़ा अच्छे से बना लेते हैं, ये पृथ्वी, ये आपका क्या हो गया भूमध्य रेखा, और ये आपका साढ़े तेईस डिग्री मान लेते हैं, ये कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री ये ये आपका हो गया मकर रेखा। ये जो क्षेत्र है ये आपका क्या होता है, ये आपका उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है। कैसा? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है। और उसके बाद उसके ऊपर जाएंगे हम, अगर ये छाछठ डिग्री साढ़े छाछठ डिग्री हम मान लेते हैं, और इसके कर्क रेखा और साढ़े छाछठ डिग्री के बीच में जो ये ये एरिया होता है ये आपका क्या होता है, ये आपका शीतोष्ण कटिबंध होता है। क्या होता है? शीतोष्ण कटिबंध होता है। और इसके ऐसे इधर भी जो इधर साढ़े छाछठ डिग्री तक ये आपका शीतोष्ण, और इसके ऊपर का जो ये एरिया होता है ये ये आपका शीत कटिबंध होता है। ठीक है, ये पॉइंट्स ध्यान रखिएगा, बस यही होता है। आगे बढ़ते हैं, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए।
पहला कह रहा है विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर वृत्तों को अक्षांश वृत्त कहते हैं। और दूसरा कह रहा है सभी अक्षांश रेखाओं का आकार एक समान रहता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समांतर वृत्तों को क्या कहते हैं, अक्षांश वृत्त कहा जाता है। जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं अक्षांश रेखाओं का आकार घटता जाता है। इस प्रकार विषुवत वृत्त से उत्तर की ओर सभी समानांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है और विषुवत वृत्त से दक्षिण स्थित सम, सभी समांतर रेखाओं क्या होता है, दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। ये ऊपर जो होता है वो आपका उत्तरी अक्षांश और नीचे आपका जो होता है आपका दक्षिणी अक्षांश। उल्लेखनीय कि अक्षांशों को अंशों में मापा जाता है तथा दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, लगभग 111 किलोमीटर। जो जो अक्षांश होते हैं इनके बीच की दूरी कितना, 111 किलोमीटर होती है लगभग। अगला प्रश्न है, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को जोड़ने वाली संदर्भ रेखा को क्या कहा जाता है? उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को जोड़ने वाली संदर्भ रेखा को क्या कहा जाता है? तो आपका ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाए, उसे देशांतर रेखा कहा जाता है। यानी ये जो ध्रुव है उत्तरी ध्रुव से और दक्षिण ध्रुव का जो रेखा जोड़ने वाली रेखाएं होती हैं इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें देशांतर रेखा कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी स्थान किसी भी स्थान की सही स्थिति बताने के लिए अक्षांश के अलावा यह जानना आवश्यक होगा कि उत्तरी अक्षांश से दक्षिणी ध्रुव को जोड़ने वाली देशांतरी याम्योत्तर से पूर्वी या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। याम्योत्तर के बीच की दूरी विषुवत वृत्त पर अधिकतम 111, जो देशांतर के बीच की दूरी 111.3 किलोमीटर और ध्रुव पर क्या होता है न्यूनतम यानी जीरो किलोमीटर होता है, क्योंकि ये ध्रुवों के ध्रुव दोनों ध्रुवों को मिलाती हैं। आगे बढ़ते हैं, किसी स्थान पर किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार क्या होता है? किसी स्थान का मानक समय स्टैंडर्ड टाइम जो है निर्धारित करने का मानक क्या होता है, आधार क्या होता है? तो ये होता है आपका प्रमुख याम्योत्तर। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए देशांतरी याम्योत्तर की लंबाई एक समान होने के कारण इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था। तब सभी देशांत देशों ने निश्चय किया कि ग्रीनविच, जहां ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, से गुजरने वाली याम्योत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाएगी। इस याम्योत्तर को प्रमुख याम्योत्तर कहते हैं तथा इसका मान जीरो डिग्री है, अर्थात यह स्थान मानक समय निर्धारित करने का आधार बना। यहां से 180 डिग्री पूर्व 180 डिग्री पश्चिम का गणना करते हैं। देखिए ये आपका है जीरो डिग्री। जीरो डिग्री कहां से गुजरती है? तो आपका ग्रीनविच जो है ब्रिटिश वेधशाला वहां से गुजरती है, इसलिए इसे ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं। और ये क्या है, अंतरराष्ट्रीय मानक समय रेखा। और इसके इधर आपका क्या है, आपका पश्चिम एक सौ और इधर आपका पूर्व।
अगला बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर सत्य कथन पूछ रहा, ठीक है। पहला है प्रमुख याम्योत्तर तथा 180 डिग्री याम्योत्तर मिलकर पृथ्वी को समान भागों पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं। सही बात है, 180 डिग्री एवं 180 डिग्री पश्चिमी याम्योत्तर एक ही रेखा पर स्थित है, यह भी सही है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए इसका कहने का मतलब है ये जो प्रमुख याम्योत्तर है यानी जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री और 180 डिग्री, इसके पीछे ही आपका पृथ्वी गोल है, इसके पीछे आप देखेंगे ग्लोब पे तो उसके पीछे जो है वही आपका 180 डिग्री याम्योत्तर मिलकर पृथ्वी को समान समान भागों यानी ये आपका ये, ये हो गया आपका पूर्वी गोलार्ध, इधर इधर आपका हो गया पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उपयुक्त दोनों कथन सत्य हैं। प्रमुख याम्योत्तर 180 डिग्री याम्योत्तर मिलकर पृथ्वी को दो समान भागों पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं, इसलिए किसी स्थान के देशांतर के आगे पूर्व के लिए पू यानी पूर्व तथा पश्चिम के लिए पा का उपयोग किया जाता है। आपने देखा होगा 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिमी याम्योत्तर एक ही रेखा पर स्थित है तथा 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। अंतरराष्ट्रीय तिथि यानी देखिए डेट का गणना किससे, 180 डिग्री और जीरो डिग्री से किससे क्या किया जाता है, तो ये मानक समय रेखा है। दोस्तों इसी तरह हम सारे सब्जेक्ट और सारे क्लास के जो है प्रश्नों को हम देखेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन एवं कारण पर विचार कीजिए। पहला कथन है ए, ग्रीनविच से पूर्व के स्थानों का समय ग्रीनविच समय से आगे होता है। कह रहा पूर्व के स्थानों का समय ग्रीनविच समय क्या होता है से आगे होता है तथा पश्चिम के स्थान स्थानों का समय क्या होता है पीछे होता है। सही बात है ये। पृथ्वी अपने काल्पनिक अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है, पूर्व से पश्चिम की ओर नहीं घूमती है, तो कैसे घूमती है, तो आपका जो है पश्चिम से पूर्व घूमती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए सही है, आर गलत है। देखते हैं इसके बारे में। पृथ्वी अपने काल्पनिक अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है, ग्रीनविच के जो पूर्व में है उनका समय ग्रीनविच से आगे होता है, यानी जो इधर है आपका, ये इधर है आपका पूर्व और इधर आपका पश्चिम, तो क्या होगा उनका समय क्या होगा आगे होता है तथा जो पश्चिम में है उनका समय क्या होता है पीछे होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा सी इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि सूर्य किधर से निकलता है तो आपका पूर्व की तरफ से निकलता है। अगला है पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक डिग्री घूमने में कितना समय लगता है, एक डिग्री घूमने में कितना समय, तो आपका चार मिनट अक्सर पूछा जाता है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में 360 डिग्री घूमती है और 24 घंटे में 360 डिग्री, तो एक घंटे में कितना आपका 15 डिग्री घूमती है और एक घंटे में कितना 60 मिनट होता है और 15 मिनट घूमने में कितना 60 मिनट और एक डिग्री घूमने में कितना 4 मिनट लगता है। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, अक्सर पूछ लिया जाता है ये।
यदि कोई स्थान ग्रीनविच से 20 डिग्री पूर्व में स्थित है तब ग्रीनविच और उस स्थान के समय में कितना अंतर होगा। कह रहा है कि कोई स्थान यानी ग्रीनविच, इधर आपका मान लीजिए पृथ्वी है तो ये ग्रीनविच है और इधर पूर्व कह रहा है, ग्रीनविच से, से 20 डिग्री पूर्व में स्थित है, तब ग्रीनविच और उस स्थान के समय में कितना अंतर होगा। देखते हैं क्या होता है, एक डिग्री बराबर कितना होता है आपका चार मिनट होता है। तो 20 डिग्री पूछ रहा है तो 20 गुणे चार मिनट, चार कर देंगे तो 80 मिनट आ जाए, यानी एक घंटा 20 मिनट होगा। अगर ग्रीनविच के दोपहर में 12 बजे हैं तो उस स्थान पर दोपहर के एक बजकर बीस मिनट होगा। देखिए पूर्व में है तो समय क्या होगा, आगे होगा, और इधर वाला समय क्या होता है, पीछे होता है। तो ये आपका जीरो डिग्री है, मान लीजिए अगर यहाँ पे बारह बज रहे हैं तो यहाँ इधर आगे पूर्व जाएंगे तो यहाँ पे आगे समय होगा, तो आपका आगे बढ़ेंगे तो एक बज के बीस मिनट होगा। ठीक है, इस हिसाब से कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला, भारत के किस याम्योत्तर यानी देशांतर रेखा के स्थानीय समय को समय को भारतीय भारत का मानक समय रेखा कहा जाता है। यानी भारत का जो मानक समय रेखा है तो वो कितना है, तो आपका ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साढ़े बयासी डिग्री पूर्व। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बारे में देखते हैं, भारत भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर है। कितना, एक घंटा पैंतालीस मिनट अंतर है। इसलिए यह आवश्यक था कि देश के मध्य मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी याम्योत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाए। भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर को मानक याम्योत्तर माना गया है, जो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, जो कुछ स्रोतों में इलाहाबाद के नए में बताया गया है, से होकर गुजरती है और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत का मानक समय समय ग्रीनविच के मानक समय से कितना आगे है? ग्रीनविच यानी जीरो डिग्री और करा कितना आगे है, साढ़े बयासी डिग्री है, तो आप इस हिसाब से निकालेंगे अभी। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर, पांच घंटा तीस मिनट। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए भारत का मानक समय रेखा याम्योत्तर ग्रीनविच से साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में है, अतः यहाँ समय ग्रीनविच के समय से पांच घंटा तीस मिनट है। इसलिए जब लंदन में दो बजे होंगे तब भारत में शाम के कितने बजते हैं, तो साढ़े सात बजते हैं। ठीक है, अब हम चैप्टर टू समाप्त कर चुके हैं, अब चैप्टर थ्री पे पहुंच चुके हैं। नाम क्या है इसका, पृथ्वी की गतियां। अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है और पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा में गति को क्या कहते हैं, परिक्रमण कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। पृथ्वी अपने अक्ष पर जो घूमती है उसे क्या कहता है, उसे घूर्णन कहा जाता है। घूर्णन या उसे क्या कहा जाता है, परिभ्रमण कहा जाता है। और सूर्य जो सूर्य के चारों तरफ घूमती है उसे क्या कहता है, उसे परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर निरंतर घूमती रहती है और 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है, इसे क्या कहते हैं, घूर्णन कहते हैं। सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। इस परिक्रमण को पूरा करने में तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे लगते हैं। अतः क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी है? अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा साढ़े तेईस डिग्री। सभी को पता है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, प्रदीप्त वृत्त किसे कहते हैं? प्रदीप्त वृत्त जो है किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ग्लोब पर पृथ्वी के ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है। देखिए पृथ्वी पर इधर आपका कभी इधर जो आपका दिन होता है मान लीजिए, इधर रात है, जो इसको विभाजित करता है वही आपका क्या कहलाता है, प्रदीप्त वृत्त कहलाता है। पृथ्वी सूर्य से क्या करती है, प्रकाश प्राप्त करती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ आधे भाग पर ही रोशनी प्राप्त होती है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्त वृत्त कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऋतुओं में परिवर्तन का कारण है? अक्सर पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ऋतुओं में परिवर्तन का कारण कौन सा है? तो ऑप्शन ए, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर, यानी जो परिक्रमण के कारण कह सकते हैं, परिक्रमण के कारण मौसम में यानी ऋतु परिवर्तित होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सामान्यतः एक वर्ष में गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा बांटा गया है। एक वर्ष को ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। और अगर पूछा जाए दिन रात किसकी वजह से होता है, तो जो पृथ्वी घूर्णन करती है उसकी वजह से दिन रात होता है। अगला प्रश्न है, 21 जून को, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, 21 जून को पृथ्वी पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है। सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधे पड़ती हैं। इसके परिणाम स्वरूप अधिक उष्मा प्राप्त होती है। इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन और तथा सबसे छोटी रातें होती हैं। पृथ्वी की इस अवस्था को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं उत्तर अयनांत कहते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर। देखिए समझते हैं इसके बारे में, हम ये सारा समझ लेते हैं। आपका चार स्थिति बनती है, चार स्थिति बनती है। या आपका मान लीजिए पृथ्वी है और ये कर्क रेखा है। कर्क रेखा पर जब सूर्य कर्क रेखा पर होता है और ये कब होता है आपका, ये 21 जून को होता है। इसे क्या कहते हैं, इसे उत्तरी अयनांत कहते हैं। और जब सूर्य जो है मकर रेखा पर होता है, यानी दक्षिण में होता है, मकर रेखा पर होता है, और ये ये क्या कहलाता है, ये आपका दक्षिणी अयनांत कहलाता है। दक्षिणी अयनांत कब होता है, ये आपका 22 दिसंबर को, डेट ध्यान रखिएगा 22 दिसंबर को। अगर पूछा जाए उत्तरी गोलार्ध में, यानी ऊपर की इधर इधर जो है सबसे बड़ा दिन 21 जून को, और नीचे जो है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन तो 22 दिसंबर को होता है। उसके बाद आपका साल भर में दो विषुव भी होता है। जब विषुव क्या होता है, जब सूर्य की किरण विषुवत रेखा पर होती है तो क्या होता है आपका विषुव होता है। और ये साल भर में दो बार होता है। कब कब होता है आपका, एक होता है 21 मार्च को। 21 मार्च को जो है सूर्य कहाँ पे होता है, भूमध्य रेखा पर, और ये क्या कहलाता है, तो इसे कहा जाता है बसंत विषुव कहा जाता है। और एक होता है आपका 23 सितंबर, 23 सितंबर को भी आपका भूमध्य रेखा पर होता है, इसे क्या कहा जाता है, इसे शरद विषुव कहा जाता है। तो चारों डेट आप ध्यान रखिएगा। आगे है देखिए वही प्रश्न आ गया, दक्षिणी अयनांत। दक्षिणी अयनांत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। दक्षिणी अयनांत दक्षिणी ध्रुव सूर्य की ओर झुका होता है। दूसरा है सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती है, अभी हमने बताया। और दक्षिणी गोलार्ध पर छोटे दिन एवं लंबी रातें वाली ऋतु ऋतुएं होती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक और दो सही है। इसके बारे में देखते हैं हम। 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधे पड़ती हैं। चूंकि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन तथा छोटी रातें वाली ग्रीष्म ऋतु होती है। यानी सबसे बड़ा दिन दक्षिण गोलार्ध में 22 दिसंबर को होता है। पृथ्वी की इस अवस्था को दक्षिणी अयनांत कहते हैं। कथन एक और दो सत्य है, जबकि कथन तीन असत्य है। उल्लेखनीय है कि ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। विषुव के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? पहला करा, इस अवस्था में सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधे पड़ती हैं। और अगला है, पृथ्वी, पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं और कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता। सही, अभी हमने पीछे बताया, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विषुव जो है दो साल भर में दो बार होता है, आपका 21 मार्च और 23 सितंबर को होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, लीप वर्ष अधिवर्ष में कितने दिन होते हैं? लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, तीन सौ छाछठ दिन होते हैं। देखिए, पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में लगभग तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे लगते हैं। सुविधा के लिए हम तीन सौ पैंसठ दिन गिनते हैं और छह घंटे का समय छोड़ देते हैं। इस प्रकार छह वर्षों में 24 घंटे अर्थात एक दिन का अंतर हो जाता है। इस अंतर अतिरिक्त दिन को अतिरिक्त दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है और इस प्रकार प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी 28 के बदले 29 का होता है और इस प्रकार हर चौथा वर्ष तीन सौ छियासठ दिन का होता है। इसे क्या कहते हैं? लीप वर्ष। देखिए क्या होता है, 305 जो ये छह घंटा बचता है तो छह गुणे आपका करें चार, तो 24 घंटे, तो ये चार साल में आपका पूरा होता है, एक दिन हो जाता है और एक दिन को आपका फरवरी में जोड़ दिया जाता है और इसे क्या कहता है, इसे लीप वर्ष कहा जाता है। और ये कितने दिन का होता है, तीन सौ छियासठ दिन का होता है और चार वर्ष में एक बार होता है। ठीक है, अब हम चैप्टर चार पर पहुंच गए हैं। इसका नाम क्या है, मानचित्र। मानचित्र से भी प्रश्न बनता है। भौतिक मानचित्र में किन्हें शामिल किया गया है? तो भौतिक मानचित्र में आपका किसे शामिल किया गया है? तो उपयुक्त सभी, यानी पर्वत, पठार, मैदान, महासागर और देश या राज्य की सीमाएं, यानी इसमें सभी फिजिकल मैप में सभी आते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों जैसे पर्वतों, पठारों, मैदानों, नदियों, महासागरों इत्यादि को दर्शाने वाले मानचित्र को भौतिक या उच्चवच मानचित्र भी कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांवों को विश्व के विभिन्न देशों व राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को क्या कहा जाता है?
कह रहा है राज्यों, नगर, शहर, गांव, इनको दर्शाने वाला क्या कहा जाता है? उसे क्या कहा जाता है? राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांवों और विश्व के विभिन्न देशों व राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, थीमेटिक मानचित्र में से किसे शामिल किया जाता है? थीमेटिक मानचित्र में से किसे किसे शामिल किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, वन तथा उद्योग के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र आपके क्या कहलाते हैं? थीमेटिक मानचित्र कहलाते हैं। कुछ मानचित्र हमें विशेष जानकारियां प्रदान करते हैं, जैसे सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, रेलवे मानचित्र, वन तथा उद्योग आदि के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र। इस प्रकार के मानचित्र को थीमेटिक मानचित्र कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, मानचित्र के संदर्भ में किन दिशाओं को प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी उत्तर, दक्षिण, पश्चिम, पूर्व, पश्चिम पूर्व सभी को। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मानचित्र के चार दिशाओं उत्तर, दक्षिण, पश्चिम को प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है। बीच की चार दिशाएं उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम, इन इन बीच वाली दिशाओं की मदद किसी भी स्थान की सही स्थिति के का पता लगाया जा सकता है। जैसे आपका ये क्या होता है, इधर क्या होता है, उत्तर होता है, नीचे आपका दक्षिण होता है, इधर आपका पूर्व होता है, इधर आपका पश्चिम होता है, और इन सब के बीच में आपका ये सारी दिशाएं होती हैं। अगला प्रश्न है, मानचित्र के संदर्भ में रूढ़ प्रतीक किसे कहते हैं? रूढ़ प्रतीक किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिन प्रतीकों को प्रतीकों के उपयोग के संबंध में अंतरराष्ट्रीय सहमति हो उसे क्या कहा जाता है? उसे रूढ़ प्रतीक कहते हैं। देखते हैं इसके बारे में। मानचित्र के तीन घटक होते हैं, कौन कौन से? दिशा, दूरी और प्रतीक। प्रतीक मानचित्र का तीसरा प्रमुख घटक है। कभी ऐसे पूछ लिया जाता है, पूछ लिया जाएगा कि मानचित्र कितने घटक, तो दिशा, दूरी और प्रतीक। प्रतीक मानचित्र का तीसरा प्रमुख घटक है। प्रतीकों के इस्तेमाल के द्वारा मानचित्र को आसानी से खींचा जा सकता है तथा इसका अध्ययन करना आसान होता है। मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है। प्रतीकों के उपयोग के संबंध में अंतरराष्ट्रीय सहमति है, इन्हें रूढ़ प्रतीक कहा जाता है। किसी भी मानचित्र पर वास्तविक आकार एवं प्रकार में भिन्न विभिन्न आकृतियों जैसे भवनों, सड़कों, पुलों और वृक्षों, रेल की पटरियों या कुओं को दिखाना संभव नहीं होता है। इसलिए वे निश्चित अक्षरों, छाया, रंगों, चित्रों तथा रेखाओं का उपयोग करके दर्शाए जाते हैं। ये प्रतीक कम स्थान से अधिक जानकारी प्रदान करते हैं। आपने देखा होगा उसमें कहीं अगर पुल, वृक्ष इन सबको दर्शाना होता तो अलग अलग चित्रों का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है, जो मानचित्र पैमाने पर आधारित न होकर या दस्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होते हैं उन्हें रेखा चित्र मानचित्र कहते हैं। दूसरा है, एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र खाका कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, और सॉरी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक और दो दोनों सही हैं। यानी रेखा चित्र मानचित्र के अंतर्गत कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है, जो याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र खाका कहलाता है, अर्थात दोनों कथन सत्य हैं। ठीक है दोस्तों, चार चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं और इसके आगे के चैप्टर के प्रश्नों को हम अगली वीडियो में देखेंगे। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।